नमस्कार, ईएनटी के इस नए लेक्चर में अब हम बात करेंगे TYMPANOMETRY के बारे में। हम जानने का प्रयास करेंगे कि TYMPANOMETRY क्या है और इसकी खास बातें क्या हैं। तो याद रखिएगा, TYMPANOMETRY को हम इम्पीडेंस ऑडियोमेट्री भी कहते हैं। ध्यान रहे, TYMPANOMETRY ये कंप्लायंस को चेक करने का एक सिंपल मेथड है। ये अ, इस बात पर बेस्ड है कि जब कोई भी साउंड टिम्पैनिक मेम्ब्रेन से स्ट्राइक करता है तो कुछ एनर्जी एब्जॉर्ब हो जाती है और बाकी रिफ्लेक्ट हो जाती है। जितना ही ज्यादा टिम्पैनिक मेम्ब्रेन स्टिफर होगा उतना ही ज्यादा साउंड एनर्जी रिफ्लेक्ट होकर के वापस आएगी। अगर कंप्लायंस ज्यादा होगा तो रिफ्लेक्शन कम होगा। बात समझ पा रहे हैं? जितना ही स्टिफर होगा टिम्पैनिक मेम्ब्रेन उतना ही ज्यादा साउंड एनर्जी रिफ्लेक्ट होकर के वापस आएगी। कंप्लायंस ज्यादा होने पर रिफ्लेक्शन कम होगा। तो यहां पर याद रखिएगा, इस पूरी प्रोसेस में हम एक्सटर्नल ऑडिटरी कैनाल को सील कर देते हैं और उसके बाद हम प्रेशर को चेंज करते हुए रिफ्लेक्टेड साउंड एनर्जी को मेजर करते हैं। तो यहां पर हमने क्या किया, एक्सटर्नल ऑडिटरी कैनाल को सील कर दिया और उसके बाद रिफ्लेक्टेड साउंड एनर्जी को हम मेजर करते हैं और उसकी मदद से हम ये देखने का प्रयास करते हैं कि टिम्पैनो ऑसिकुलर सिस्टम यानी टिम्पैनिक मेम्ब्रेन और उससे जुड़े हुए ऑसिकल्स कितने कंप्लायंस, उनकी कंप्लायंस कैसी है, उसका स्टिफनेस कैसा है। इसके आधार पर हम मिडिल ईयर के हेल्दी होने या डिजीज होने पर हम कमेंट कर सकते हैं। तो इस काम के लिए हम जो भी इक्विपमेंट्स इस्तेमाल कर रहे हैं इस इमेज में हम देख सकते हैं, उसके थ्री पार्ट्स हैं। पहला पार्ट है एक खास पार्ट जो कि, अ, 220 हर्ट्ज के टोन को जनरेट कर रहा है, डिलीवर कर रहा है, पहला पार्ट। दूसरा पार्ट है रिफ्लेक्टेड साउंड को, साउंड कितना रिफ्लेक्ट होकर के वापस आ रहा है इसको चेक करने के लिए एक माइक्रोफोन है। और तीसरा पार्ट है, यहां पर आप देख सकते हैं, तीसरा पार्ट है ईयर कैनाल में एयर प्रेशर को चेंज कर सकते हैं हम। यहां पर हम नॉर्मल से ऊपर ले जा सकते हैं प्रेशर को और नॉर्मल से कम भी कर सकते हैं। तो इस तरीके से हम टिम्पैनो ऑसिकुलर सिस्टम यानी टिम्पैनिक मेम्ब्रेन और ऑसिकुलर ऑसिकल्स के जो सिस्टम हैं उनके कंप्लायंस को अलग अलग प्रेशर चेंज करके चेक करने का प्रयास करते हैं और इसके बाद एक ग्राफ हमें मिलता है जिसको हम टिम्पेनोग्राम कहते हैं। यहाँ पर टिम्पेनोग्राम के रिजल्ट को कुछ इस तरीके से हम पाते हैं। यहाँ पर हम देख सकते हैं प्रेशर प्लस में पॉजिटिव प्रेशर है, ये नॉर्मल प्रेशर है और ये नेगेटिव प्रेशर है। आप देखेंगे पॉजिटिव और नेगेटिव प्रेशर दोनों ही कंडीशन में कंप्लायंस कम होता है। तो इस कंप्लायंस को हम वाई एक्सिस पर मेजर कर रहे हैं, जबकि एक्स एक्सिस पर हम प्रेशर के चेंजेस के बाद रिफ्लेक्टेड जो साउंड है उसके मदद से टिम्पैनिक मेम्ब्रेन और एयर ऑसिकल्स के कंप्लायंस को चेक करने का प्रयास किया जाता है। इस बच्चे में आप देख सकते हैं किस तरीके से इक्विपमेंट को अप्लाई करने के बाद हम ग्राफिकल स्टडी की मदद से अंदाजा लगा सकते हैं कि टिम्पेनोग्राम का रिजल्ट कैसा आया है। तो यहाँ पर टाइप्स ऑफ टिम्पेनोग्राम के बारे में जब हम बात करते हैं तो जो रिजल्ट्स आते हैं वो ए टाइप, एएस टाइप या फिर एडी टाइप, आप देखेंगे बी टाइप, सी टाइप, इस तरीके से फाइव टाइप्स में इसके रिजल्ट्स डिवाइडेड होते हैं। यहाँ पर टिम्पेनोग्राम के रिजल्ट्स को जब हम देखते हैं तो याद रखिएगा ए एस, ए और ए डी, तो इसके रिजल्ट्स लगभग एक ही लाइन के करस्पॉन्डिंग आते हैं, यानी जीरो जो प्रेशर वैल्यू होती है उसी के करस्पॉन्डिंग ए एस, ए एस का मतलब क्या हुआ? एस का मतलब स्क्लेरोसिस से लिया गया है, तो ऑटोस्क्लेरोसिस में ए एस टाइप का टिम्पेनोग्राम का रिजल्ट मिलता है। ए जो यहां दिखाया गया है ये नॉर्मल टिम्पेनोग्राम का रिजल्ट है, जबकि ए डी ये डिसकंटिन्यूटी के बारे में बताता है। तो यहां पर ऑसिकुलर डिसकंटिन्यूटी होने पर इस तरीके की चीजें हमें ग्राफ में ऐसी फाइंडिंग मिलती है। तो यहां पर आप देख सकते हैं ऑटोस्क्लेरोसिस, स्क्लेरोसिस मींस हार्डनेस होने पर कंप्लायंस, कंप्लायंस का मतलब होता है साउंड वाइब्रेशन कितना अंदर क्यों गया। बात समझ पा रहे हैं? कंप्लायंस बेहतर होने का मतलब यह हुआ कि साउंड एनर्जी जब यहां से आकर के टकराई तो वो ईयर ऑसिकल्स को वाइब्रेट करके अंदर की ओर चली गई, तो ये कंप्लायंस के बेहतर होने का आइडिया देता है। और इस दौरान रिफ्लेक्शन बहुत कम होता है, ये ऐसा होना चाहिए।
अगर टिम्पैनिक मेम्ब्रेन स्टिफ हो गई हो, स्टिफ हो जाएगी तो ये हिले डुलेगी नहीं। यहां पर ऑटोस्क्लेरोसिस होने पर ये जो भी आ, आप समझ सकते हैं ऑटोस्क्लेरोसिस में जो आ, बोनी सिस्टम है ये स्टिफ हो जाता है। इसके कारण आप देखेंगे ये पूरा का पूरा सिस्टम स्टिफ हो जाता है, कंप्लायंस यहां पर कम होगी। तो ऑटोस्क्लेरोसिस के मामलों में कंप्लायंस कम मिलता है। आप देख सकते हैं नॉर्मल स्टडी में जैसा होना चाहिए उतना कंप्लायंस मिलेगा। कई बार ऐसा होता है कि आ, कुछ ज्यादा ही कंप्लायंस होती है, तो यहां पर कंप्लायंस हायर होने का मतलब होता है कि ऑसिकुलर डिसकंटिन्यूटी हो गई है, ऑसिकल्स से कोई मतलब ही नहीं है, बहुत ही फ्रीली टिम्पैनिक मेम्ब्रेन मूव कर रहा है, वो रिफ्लेक्ट बिल्कुल नहीं कर रहा है। तो ऐसे मामलों में ऑसिकुलर डिसकंटिन्यूटी होने के बारे में अंदाजा लग रहा है, या फिर टिम्पैनिक मेम्ब्रेन बहुत लैक्स हो गई है। लैक्स होने का मतलब आप समझ सकते हैं कि टिम्पैनिक मेम्ब्रेन ढीली हो गई है, इसके कारण इसका कंप्लायंस बढ़ गया है। इसीलिए मैंने आपको बताया था कि अगर ईयर स्टिफ है, जो कि यहां पर आप देख पा रहे हैं, ऑटोस्क्लेरोसिस के मामलों में एयर ईयर जब स्टिफ हो जाता है तो साउंड मैक्सिमम साउंड का पार्ट रिफ्लेक्ट हो जाता है, कंप्लायंस कम होती है। नॉर्मल ईयर में एक बैलेंस होता है, जबकि हाइपर फ्लैसिड टिम्पैनिक मेम्ब्रेन, जिसमें टिम्पैनिक मेम्ब्रेन काफी ढीली हो गई है तो बिल्कुल रिफ्लेक्ट नहीं करती है। ऐसा मामला हमें ऑटोस्क्लेरोसिस सॉरी ऑटोस्क्लेरोसिस नहीं, ये मामला हमें हायर कंप्लायंस का ऑसिकुलर डिसकंटिन्यूटी के दौरान मिलता है। तो तीन फाइंडिंग है स्टिफ ईयर से रिलेटेड जो टिम्पेनोग्राम है उसको हम टाइप ए एस कहते हैं। यहां पर ये नॉर्मल जो टिम्पेनोग्राम है इसे हम टाइप ए कहते हैं, और जब हाइपरफ्लैसिड है तो उसे हम टाइप एडी कहते हैं। तो ये टाइप एडी है जो कि ऑसिकुलर डिसकंटिन्यूटी के बारे में बता रहा है, जबकि ये टाइप ए एस ऑटोस्क्लेरोसिस के बारे में बता रहा है। जब हम बात करते हैं टाइप बी टिम्पेनोग्राम की, तो आप इस इमेज में देख सकते हैं टाइप बी में जो ग्राफिकल रिजल्ट्स आते हैं वो फ्लैट या फिर स्लाइटली डोम शेप के होते हैं। ऐसा रिजल्ट कैस क्या इंटरप्रेट कर रहा है? ऐसा रिजल्ट ये इंटरप्रेट कर रहा है कि प्रेशर के चेंज करने के बावजूद कंप्लायंस में कोई चेंजेस नहीं मिल रहा है। तो ये ऐसी फाइंडिंग मिडिल ईयर में किसी फ्लूइड के होने पर, जैसा कि ग्लू ईयर की कंडीशन में होता है, मिडिल ईयर में फ्लूइड अगर होगा तो प्रेशर के चेंजेस करने पर कंप्लायंस में कोई परिवर्तन नहीं मिलता है। जैसा अभी हमने पहले जो चेंजेस देखे थे ऐसा कुछ भी नहीं मिलेगा। ऐसा मिडिल ईयर में फ्लूइड होने पर या फिर टिम्पैनिक मेम्ब्रेन काफी थिक हो तो भी ऐसा हो सकता है। चलिए अब हम बात करते हैं टाइप सी के बारे में। टाइप सी, जैसा कि हम इस इमेज में देख सकते हैं, जीरो प्रेशर के करस्पॉन्डिंग कंप्लायंस, ये जो भी ग्राफ मिलेगा वो ए, एडी या एएस के बारे में जानकारी देगा। डोम शेप का या फ्लैट होगा तो टाइप बी होगा, जबकि कंप्लायंस अगर निगेटिव प्रेशर की ओर मिलने लगे, कंप्लायंस निगेटिव प्रेशर पर मिलने लगे, यहां पर देखिए ना, निगेटिव प्रेशर पर जब कंप्लायंस मिलने लगता है तो ये टाइप सी टिम्पेनोग्राफ ग्राम के रिजल्ट्स के बारे में जानकारी देता है और टाइप सी टिम्पेनोग्राम यूस्टैकियन ट्यूब के डिसफंक्शन के बारे में आइडिया देता है। यहां पर एक बार फिर से हम उन्हीं रिजल्ट्स को जस्टिफाई कर सकते हैं, टाइप सी को यहां पर हम देख सकते हैं। पीक कंप्लायंस कब मिला? निगेटिव रेंजेस में, बियॉन्ड माइनस हंड्रेड, यहां पर आप देखें हंड्रेड डेसिबल ये जो प्रेशर अप्लाई किया गया है, सॉरी ये minus hundred M M of water है। आपको मैंने पहले ही ग्राफ में बताया, सॉरी जो, जो मैंने आपको इमेज बनाया था TYMPANOMETRY का, इसमें जो प्रेशर था उसे एयर के प्रेशर के टर्म्स में हम लोगों ने दिखाया था। तो आप यहां पर देखिए एयर पंप जो इस्तेमाल किया जा रहा है वो एमएम ऑफ वाटर के टर्म्स में प्रेशर की कंडीशन को बताता है। तो जब नेगेटिव प्रेशर में नेगेटिव प्रेशर की कंडीशन यहां पर अप्लाई की जाती है एयर पंप की मदद से, और उस समय कंप्लायंस दिख रहा हो तो ऐसा टाइप सी टिम्पेनोग्राम होता है। और यहां पर यूस्टेकियन ट्यूब के डिसफंक्शन के बारे में आइडिया लगता है। यह सीधे तौर पर बताता है कि मिडिल ईयर में वेंटिलेशन पर्याप्त नहीं हो पा रहा है, इसके बारे में आइडिया लगता है। इस दौरान टिम्पैनिक मेम्ब्रेन रिट्रैक्ट हो गया है, जिसमें टिम्पैनिक मेम्ब्रेन अंदर की ओर खींचा चला जा रहा है। देखिए ना, ईयर ड्रम अंदर की ओर बल्ज हो गया है, जबकि नॉर्मल कंडीशन में कैसी फाइंडिंग होगी उसको भी एक बार देख लें, फिर हम आ, देख पाएंगे टाइप सी मिला क्यों। तो आप एक नॉर्मल कंडीशन में देखते हैं कि एक्सटर्नल ईयर और यूस्टेकियन ट्यूब के द्वारा एयर प्रेशर बैलेंस हो जाता है, जबकि यूस्टेकियन ट्यूब में ब्लॉक होने पर, ब्लॉकेज होने पर यूस्टेकियन ट्यूब में आप देखेंगे प्रेशर इक्वलाइज नहीं हो पाता है, अंदर प्रेशर कम रहता है। आप देखें ना, एरो की थिकनेस से आप समझ सकते हैं, इसके कारण ईयर ड्रम अंदर की ओर बल्ज कर जाता है। तो ऐसे मामलों में हमें जो कंप्लायंस मिलता है वो तभी मिलेगा जब हम बाहर का प्रेशर कम कर दें, तभी यहां पर हम कंप्लायंस फील कर पाएंगे, क्योंकि आप समझ सकते हैं कि भीतर प्रेशर कम है तो अब बाहर का जब हम प्रेशर कम कर देंगे तभी हमें रिजल्ट्स मिल सकता है। इसलिए कहा जाता है टाइप सी टिम्पेनोग्राम तब मिलता है जब हम निगेटिव प्रेशर यहां पर बनाते हैं। अब आप इसका कॉन्सेप्ट समझ पाए होंगे, टाइप सी निगेटिव प्रेशर की कंडीशन क्यों यहां पर बताता है, उसके बारे में कंप्लायंस निगेटिव प्रेशर पर क्यों मिलते हैं, इस बात को आप समझ सकते हैं, क्योंकि टिम्पैनिक मेम्ब्रेन भीतर प्रेशर कम होने की वजह से बल्ज कर गया है अंदर की ओर। उसको बराबर शेप में लाने के लिए बाहर प्रेशर कम करना पड़ेगा, तभी हम टिम्पेनोग्राम ड्रॉ कर पाएंगे। तो इस तरीके से अलग-अलग टिम्पेनोग्राम के रिजल्ट्स को हम लोगों ने देखा, समझने का प्रयास किया है, किस कंडीशन में कौन सा टिम्पेनोग्राम मिलेगा उसको भी समझा। यहां पर मैंने आपको बताया ए टाइप होगा तो ये सीधे तौर पर बताएगा कि कोई प्रॉब्लम नहीं है, मिडिल ईयर नॉर्मल है। A S type, A D type क्या होगा, बी टाइप क्या होगा, सी टाइप क्या होगा, इन सभी के बारे में हम लोगों ने बात किया। तो नॉर्मल मिडिल ईयर है, ये ए टाइप ने बताया, कोई दिक्कत नहीं है। ऑसिकल्स और टिम्पैनिक मेम्ब्रेन का जो सिस्टम है वो प्रॉपर जैसा होना चाहिए वैसा बना हुआ है, इसका आइडिया लगता है। जबकि ऑटोस्क्लेरोसिस होने पर आप देखेंगे ए एस टाइप ऑटोस्क्लेरोसिस की कंडीशन होने पर आपने देखा था स्टिफनेस हमें देखने को मिला था, कंप्लायंस कम हो गया था। AD type disruption of ossicles, तो यहां पर मैंने आपको बताया था एडी टाइप में ऑसिकुलर डिसकंटिन्यूटी होने की वजह से एडी टाइप जैसे रिजल्ट्स आएंगे, या फिर टिम्पैनिक मेम्ब्रेन कुछ ज्यादा ही ढीला हो गया है तो भी एडी टाइप के रिजल्ट्स मिलते हैं। इसके बाद मैंने आपको बताया ना कि ये एडी टाइप के रिजल्ट्स चेन, ऑसिकुलर चेन का डिसरप्शन होने पर, डिसकंटिन्यू होने पर टिम्पैनिक मेम्ब्रेन कुछ ज्यादा ही ढीला हो जाता है। ऐसा होता कब है? ट्रॉमा की कंडीशन में। ये बात हमें याद रखना होगा। बी टाइप का जो भी टिम्पैनिक, टिम्पैनो मेम्ब्रेन था, टिम्पैनिक बी टाइप की जो स्टडी है उसको भी हम लोगों ने देखा था। लेकिन अभी आगे बढ़ने से पहले ए के ही जो एडी टाइप है उसको देख लें। यहां पर आ, आप देखेंगे एडी टाइप की जो स्टडी होती है टिम्पेनोग्राम की, वो सीधे तौर पर बताता है कि ऑसिकल्स का जो चैनल है वो यहाँ पर ब्रेक हो गया है, कान से किसी भी तरीके की ब्लीडिंग नहीं हो रही है, सब कुछ नॉर्मल देखने से मिल रहा है, लेकिन टिम्पेनोग्राम का कंप्लायंस बढ़ा हुआ है। तो सीधे तौर पर पता चल रहा है कि ट्रॉमा के बाद कंप्लायंस बढ़ गया है, नॉर्मल से ज्यादा है, तो ऑसिकुलर चेन ब्रेक हो गए हैं, जबकि इस दौरान हो सकता है ब्लीडिंग ना हो रहा हो, सब कुछ नॉर्मल हो। तो आप समझ सकते हैं कि इस कंडीशन में हमें ऑसिकुलोप्लास्टी करने की जरूरत होती है, जो ऑसिकल्स की पोजीशन गड़बड़ हो गई है उसे ठीक करने की जरूरत होती है। बी टाइप के बारे में मैंने आपको दिखाया था, फ्लैट टिम्पेनोग्राम था। ये तभी संभव है जब मिडिल ईयर में फ्लूइड का कलेक्शन हो गया हो, ऐसा ग्लू ईयर की कंडीशन में होता है, या फिर S O M serous otitis media की कंडीशन में भी ऐसा संभव है। सी टाइप निगेटिव टिम्पेनोग्राम, मैंने बताया था ना, निगेटिव प्रेशर जब अप्लाई करते हैं तब जाकर के कंप्लायंस हमें मिला था। ऐसा क्यों हुआ इसको भी मैंने जस्टिफाई किया आपके साथ। और ये यूस्टेकियन ट्यूब, ट्यूब के माल फंक्शनिंग या ब्लॉकेज के बारे में आइडिया देता है। तो सी टाइप का क्या रिजल्ट रहा इसको भी हमने समझा, उसको जस्टिफाई करने का प्रयास किया। तो ए एस ऑटोस्क्लेरोसिस में बी फ्लैट टाइप जो कि मिडिल ईयर में फ्लूइड के बारे में जानकारी देता है, तो ये काफी इंपॉर्टेंट हैं। सी टाइप भी काफी इंपॉर्टेंट है, इनके रिजल्ट्स पूछे जा सकते हैं। तो TYMPANOMETRY के बारे में जितनी भी बातें आपसे बताई गई हैं इन सभी को हमें याद रखना है।